दोस्तों, बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल में ASO पोस्ट की नई वैकेंसी आई थी, तो चलिए उससे संबंधित ऑफिशियल वेबसाइट पर न्यू नोटिस आया हुआ है, तो चलिए फटाफट आप सभी देखिए। तो यहाँ पर देखिएगा आवश्यक सूचना टैब में नोटिस है, तो चलिए सबसे लेटेस्ट वाला नोटिस डाउनलोड करते हैं। और ये देखिएगा तो एग्ज़ाम से संबंधित है। तो यहाँ पर आप देखिएगा बिहार विधान परिषद सचिवालय के अंतर्गत अलग अलग पोस्ट की ये सब जो भी वैकेंसी है 2024 में भी वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो कुछ ही दिन पहले यानी एक सप्ताह पहले एग्जाम डेट से संबंधित नोटिस जारी किया हुआ था, जिसमें एडमिट कार्ड सभी चीज़ों के बारे में डेट बताया गया था और कुछ पोस्ट का देखिएगा तो एडमिट कार्ड भी डाउनलोड हुआ था। तो यहाँ पर देखिएगा नोटिस जो है सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि बिहार विधान परिषद सचिवालय की विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार चौबीस, जीरो टू दो हज़ार चौबीस, जीरो थ्री दो हज़ार चौबीस सीधी पदों पर भर्ती के लिए निर्धारित जो एग्जाम डेट था उसको अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है। तो देखिए जो भी यहाँ पर पोस्ट नेम है, चाहे विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार चौबीस प्रतिवेदक का हो या फिर सहायक प्रशाखा पदाधिकारी ASO विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार चौबीस, फिर डाटा एंट्री ऑपरेटर इसी में जीरो टू दो हज़ार चौबीस में ही शामिल है, स्टेनोग्राफर भी शामिल है। फिर इसके बाद देखिएगा विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार चौबीस जो कि कार्यालय परिचारी ऑफिस अटेंडेंट वाले पोस्ट है, तो सभी का देखिएगा तो एग्जाम डेट स्थगित हो गया है। यहाँ पर एडमिट कार्ड का जो डेट था इकतीस मई, इकतीस मई कुछ पोस्ट का चौदह जून को इस तरह से, तो यहाँ पर परीक्षा तिथि जो शुरू था सात जून से, तो ये दोस्तों फाइनली डेट स्थगित कर दिया गया है। तो आप ये जानना चाह रहे हो कि आखिर अब परीक्षा कब होगी, क्या दो तीन महीने का समय लगेगा? तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर देखिए कुछ कारणों से यहाँ पर स्थगित किया गया है। तो मेन ये था कि जून के शुरू में फर्स्ट वीक से ही परीक्षा शुरू होने जा रही थी, तो ये स्थगित हुआ है। तो जून महीने में अब संभावना कम दिख रही है, लास्ट तक अगर लिया जाता है तो ठीक है, नहीं तो ये जुलाई में परीक्षा ले ली जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा डिले नहीं होने वाला है। तो अगर आप इसके लिए फॉर्म भरे हैं तो तैयारी कीजिए। बाकी बिहार विधानसभा में भी देखिएगा तो ASO पोस्ट की वैकेंसी आई थी, तो उसमें बहुत अधिक फॉर्म फिलअप हुआ है। बिहार विधानसभा वाले में एक lakh plus candidate form fill up किए हैं। तो क्या डेट के बारे में आप सभी जानना चाहते हैं कि उसकी परीक्षा कब होगी, तो कमेंट करके बताइए। तो फाइनली ये है दोस्तों कि बिहार विधान परिषद के अंतर्गत जो सचिवालय सहायक कार्यालय परिचारी वाली वैकेंसी का एग्जाम स्थगित हो गया है। यहाँ पर आप देखिएगा तो तिथि की सूचना के बारे में बाद में सूचना दी जाएगी। और यहाँ पर जो भी एडमिट कार्ड का था इसको प्रवेश पत्र को निरस्त कर दिया गया। नए परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार प्रवेश पत्र पुनः ऑनलाइन जारी किए जाएंगे। बाकी कुछ यहाँ पर नोटिस आप देख सकते हैं।